Hello guys, welcome back. आज के वीडियो में हम बात करने वाले हैं कि जब हमें एक फ्लो चार्ट बनाना है कोई दो नंबर के सम के लिए, तब हम क्या करेंगे, और इसी वीडियो में हम डिस्कस करेंगे यदि हमें कोई कंडीशन चेक करनी हो, जैसे मान लो दो में से कोई एक नंबर कौन बड़ा है यह आइडेंटिफाई करना हो, तब हम कैसे फ्लो चार्ट बनाएंगे। ये दो टाइप के फ्लो चार्ट हम इस वीडियो में देखने वाले हैं। तो आप इस वीडियो को कम्प्लीटली देखें और चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करें एंड दोस्तों से भी करवाएं। चलिए शुरू करते हैं। तो एक फ्लो चार्ट बनाना है जो क्या करेगा, दो नंबर्स को ऐड करेगा। ठीक है, तो यदि हम इसके लिए एल्गोरिदम लिखते हैं तो पहला स्टेप क्या लिखते हैं, पहले स्टेप हम लिखते हैं कि यूजर से इनपुट लो। ठीक है, तो हम उस इनपुट लेने के लिए लिखते हैं रीड, क्योंकि computer को हम इंस्ट्रक्शन दे रहे हैं कि उसको रीड करना है दो वैल्यू, तो कहाँ से रीड करेगा, जो यूजर देगा। ठीक, तो दो वैल्यू को मान लिया हमने ए और बी। ठीक, तो ए और बी को उसको क्या करना है, रीड करना है। दूसरे में क्या करेगा, वो कैलकुलेट करेगा, calculate sum is equals to A plus B. And third step में क्या होगा, वो इसको जो उसने कैलकुलेट कर दिया है उसको आउटपुट दे देगा, मतलब राइट कर देगा सम। रीड मतलब इनपुट, राइट मतलब आउटपुट, कंफ्यूज नहीं होना है। ठीक है, और फिर भी यदि कोई डाउट्स रह जाए तो feel free to ask your questions in comment box. ठीक है, उसके अलावा मैं इस चीज़ के लिए भी thanks बोलना चाहूँगी कि आप लोग जो कमेंट्स में अप्रिशिएट करते हैं वीडियोस को, उसके लिए मैं हार्टली थैंकफुल हूँ आप सभी की, क्योंकि सच में हम किसी भी एज में हों, कुछ भी काम कर रहे हों, कोई भी छोटा सा अप्रिसिएशन भी हमारे लिए बहुत मैटर करता है, है ना। तो thank you so much guys कि आप लोग भी अपने बिजी शेड्यूल में से टाइम निकाल के कमेंट करते हैं और दोस्तों को भी सजेस्ट कर रहे हैं आप चैनल, उसके लिए भी बहुत सारा thanks आप सभी को। और यदि नहीं किया हो तो आप सजेस्ट कर देना दोस्तों को। ठीक है, चलिए शुरू करते हैं। तो देखिए फ्लो चार्ट क्या होता है, ये जो एल्गोरिदम थी इसका पिक्टोरियल रिप्रेजेंटेशन। तो हमें क्या करना है, हमने पिछले वीडियो में बात की थी, यदि इससे पहले वाली वीडियो आपने नहीं देखी है फ्लो चार्ट के सिंबल्स वाली, तो पहले आप उस वीडियो को देख कर आए तो ये आपको इजीली समझ में आएगा। ठीक है, तो उसका पहला रूल था कि हम ये जरूर बताएं कि यहाँ से हमारा फ्लो चार्ट शुरू हो रहा है। तो यहाँ हमने बना दिया स्टार्ट। स्टार्ट के बाद में किस पे गए हम, उसके बाद में आपको वैल्यू रीड करनी है। रीड करने का सिंबल क्या था आपका, ये हल्का सा टिल्ट किया हुआ रेक्टेंगल, या जिसको आप पैरेललोग्राम भी कहते हैं वो। इसमें हम क्या कहेंगे, यूजर को दो वैल्यू लेनी थी, रीड ए बी, तो हम यहाँ लिख देंगे रीड ए कॉमा बी, मतलब ये दो वैल्यूज को इनपुट लेना है। अब क्या करना है, इसके बाद में ए और बी की वैल्यू आ गई जब हमारे पास, तो नेक्स्ट स्टेप है कैलकुलेट करना। कैलकुलेट करने के लिए जो सिंबल है वो है रेक्टेंगल।
यहाँ हमने लिखा sum is equals to A plus B. अब स्टार्ट कर दिया था, ये तिरछे वाले से पता चलता है कि हम इनपुट ले रहे हैं। ये प्रोसेसिंग हो गई हमारी, अब हमको देना है आउटपुट। इनपुट और आउटपुट के लिए सेम सिंबल है तो हम यहाँ क्या लिख देंगे, राइट। आउटपुट में क्या वैल्यू प्रिंट करवानी है, सम की, तो राइट सम। अब जब ये काम हो चुका तो अब क्या कर देंगे, flowchart को स्टॉप। तो यहाँ पे हम इलिप्स बना के लिख देंगे उसमें स्टॉप। ठीक है, तो ये था हमारा एक सिंपल सा flowchart. flowchart में हमेशा दो सिंबल्स रहेंगे, फर्स्ट और लास्ट में इलिप्स रहेगी जो स्टार्ट को भी डिनोट करती है और एंड को भी। रीड यानी इनपुट लेना, ठीक है, यहाँ पर हमने क्या लिया है, इनपुट, दो वैल्यू ले ली। ये होता है प्रोसेसिंग या फिर कैलकुलेशन, जो भी कैलकुलेशन होगी वो हम इस बॉक्स में करवाएँगे। जो कैलकुलेट हो गया उसको जब प्रिंट करवाना है तो हमने फिर से जो सिंबल ये वाला था उसको डिनोट किया, ठीक। और जब हमने आउटपुट दे ही दिया है ये, तो फिर अब हमारी जो flowchart थी उसका काम खत्म और हम स्टॉप करवा देंगे इसको, ठीक है। तो ये था हमारा एक सिंपल सा flowchart. उसके अलावा एक स्टेप के बाद दूसरी, दूसरी के बाद तीसरी सीक्वेंस में चल रही है, इसलिए यहाँ पर हमने एरोज लगा रखे हैं कि इसके बाद में इस डायरेक्शन में जाना है, ठीक है। तो चलिए अब हम नेक्स्ट बात कर लेते हैं, दो नंबर में से यदि बड़ा नंबर फाइंड करना है तो हम क्या करेंगे। ओके, सो ये हमने क्वेश्चन बना लिया हमारा, design a flowchart to find greater among two numbers. देखिए, क्योंकि अब हम computerscience के हैं, है ना, हमको मान लो सॉफ्टवेयर बनाना है आगे चल के, तो हम एवं ही कुछ भी नहीं लिख सकते, हमको हर टाइप से सोचना पड़ता है। जैसे हम चेस खेलते हैं ना, तो चेस में हम सोचते हैं कि यदि हमने हाथी को इस डायरेक्शन में ले गए तो हो सकता है सामने वाले का वजीर उस हाथी को मार दे, ठीक है, या फिर ये हाथी किसी और का प्रोटेक्टर था तो वो वाला जो है वो अब रिस्क में आ जाए। तो वैसे ही जब हम computer में कोई program बनाते हैं तो हम हर तरीके की कंडीशन को ध्यान में रखते हैं। अब देखो, दो नंबर में से आपको फाइंड करना है कि बड़ा कौन सा है। तो अब क्या हो सकता है, तीन केसेस हो सकते हैं, ठीक है। हम दो वैल्यूज मान लेते हैं ए और बी। अब तीन केस हो सकते हैं, हो सकता है कोई ए में बड़ी वैल्यू दे दे तो ए बड़ा हो जाए और बी छोटा हो जाए। हो सकता है कोई बी को बड़ी वैल्यू दे दे और ए को छोटी, ठीक है, तो ए छोटा हो गया और बी बड़ा हो गया। अब हो सकता है कि कोई होशियार बंदा दोनों में इक्वल वैल्यू दे दे ताकि वो ये टेस्ट कर ले कि भैया program सही चल रहा है कि नहीं। तो हमारे पास कितनी कंडीशंस आ गई यहाँ पर, तीन कंडीशन टोटल।
तो अब जो है हम लिख लेते हैं अपनी एल्गोरिदम। क्यों? क्योंकि एल्गोरिदम लिख लेने से flowchart बनाना काफी हद तक इजी हो जाता है। ठीक है, तो पहले स्टेप आप चाहें तो यहाँ स्टार्ट भी लिख लिया करें ताकि flowchart भी बनाओगे तो ध्यान रहेगा। स्टार्ट करने के बाद क्या करना है, बिल्कुल दो वैल्यूज को रीड करवाना है। तो हम यहाँ लिख देंगे रीड टू नंबर्स, दो नंबर्स को रीड कर लो और उन नंबर्स का नाम क्या दे दिया हमने, ए एंड बी। अब क्या करना है, अब टेस्ट करना है। टेस्ट या फिर चेक, दोनों में से कोई भी लिख सकते हो आप। ठीक है, चेक और टेस्ट। क्या टेस्ट करेंगे हम कि क्या ए और बी इक्वल है। यदि ए और बी इक्वल है, है ना, चेक और test, if A equal equal B, यदि ये ट्रू हो, यदि ये ट्रू हो जाता है तो फिर आउटपुट में क्या दे देंगे हम, if yes then write A is equal to B. यदि ये फॉल्स हो जाता है, ठीक है, यस होता है तो नो, और यदि ये फॉल्स हो जाता है, इसी में लिख लें यदि हम if कंडीशन इज फॉल्स, यदि कंडीशन फॉल्स हो गई, then go to step four, चार नंबर स्टेप पर आ गए। इसमें क्या होगा, अगर कंडीशन फॉल्स हो गई इसका मतलब दोनों बराबर नहीं है, यानी एक बड़ा और एक छोटा है। तो अब हम क्या करेंगे, फिर उसको चेक करेंगे। क्या चेक करेंगे, if A is less than B, क्या ए लेस देन बी है। यदि ये सही होता है, है ना, यदि ये सही हो जाता है तब हम क्या बोलेंगे, क्योंकि हमको फाइंड कौन सा करना है, ग्रेटर। तो यदि A is less than B मतलब B is greater, then write B is greater. लेकिन ऐसा अगर नहीं होता तो हम उसको लिखते हैं else. if मतलब यदि ये कंडीशन सही होती है तो, और else का मतलब होता है कि अगर कंडीशन सही नहीं होती है तो। ठीक है, तो अगर नहीं होती है तो हम क्या बोलेंगे, उस केस में गो टू स्टेप फाइव, पाँच नंबर के स्टेप पे चले जाओ। तो पाँच नंबर के स्टेप में हम क्या लिखवा देंगे, हम लिखवा देंगे कि भाई साहब ए इज ग्रेटर, क्योंकि जब बी ग्रेटर नहीं है तो इसका कंडीशन कब फॉल्स होगी, जब ये बोल रहा है कि भाई ए छोटा है और बी बड़ा है, पर ये कंडीशन हो गई फॉल्स, इसका मतलब ए बड़ा है और बी छोटा है। तो क्या कर देंगे हम, ए इज ग्रेटर, और फाइनली हम क्या कर देंगे, स्टॉप करवा देंगे।
सिक्स्थ में आ गया हमारे पास में स्टॉप। अब अगेन एक बात मैं फिर से कहूँगी इस वीडियो में कि एक प्रोग्राम को बनाने के बहुत सारे तरीके हो सकते हैं, वैसे ही एक एल्गोरिदम को लिखने के भी बहुत सारे तरीके हो सकते हैं। हो सकता है कोई पर्सन ये जो हमने A is less than B check किया है, इसकी जगह A is greater than B check कर ले, ठीक है, या फिर B is greater than A check कर ले, कुछ भी चेक कर ले, लेकिन फाइनल आउटकम क्या निकालना चाहिए इस प्रॉब्लम का सोल्यूशन, ठीक है। तो आपको कंफ्यूज नहीं होना है कि भाई यहाँ तो ऐसे लिखा हुआ है, कहीं किसी और जगह यदि आप देखें, बुक में देखें तो अलग दिया हुआ हो। डोंट गेट कंफ्यूज्ड, ओके। चलिए तो हम स्टार्ट करते हैं। ये हमने स्टार्ट किया। स्टार्ट के बाद क्या करना है, दो वैल्यूज को रीड करना है, तो हमने रीड करवा लिया, रीड ए कॉमा बी। अब यदि आप वीडियो पहले वाली नहीं देख के आए हैं जिसमें हमने फ्लो चार्ट के सिंबल्स डिस्कस किए तो उसको देख लो। उसमें हमने क्या बताया है कि जो डायमंड का सिंबल है उसमें चेक की जाती है कंडीशन। तो पहले हम क्या चेक करेंगे, if A equal equal B. अब ये जो दो आपको डायरेक्शन दिख रहे हैं, आप चाहें तो ऐसा भी कर सकते हैं कि यहाँ पर ले लें हम if A equal equal B, ये जो कंडीशन है यदि ट्रू हो जाए, मतलब सही हो, तब हम क्या करने वाले हैं, तब हम सिंपली राइट करवा देंगे। क्या राइट करने वाले हैं, A is equals to B, A equals to B को प्रिंट करवा देंगे ऐसी कंडीशन में हम। बट पॉसिबिलिटी ये भी है कि कंडीशन ये वाली क्या हो जाए, फॉल्स, मतलब ए और बी इक्वल नहीं है। तो अगर इक्वल नहीं है तो फिर दो बातें होंगी। कौन सी दो बातें? बातें दो ये होगी कि या तो ए बड़ा होगा या फिर बी बड़ा होगा। तो फिर से क्या करना है हमको, इसको चेक करना है कि भैया ठीक है ए और बी बराबर नहीं निकले, बट क्या ए लेस देन बी है? यदि ए लेस देन बी वाली कंडीशन ट्रू हो जाती है, है ना, कि ए छोटा है बी से, तो हम क्या बोल देंगे, इसका मतलब हुआ बी बड़ा है, तो हम राइट क्या करवा देंगे, बी इज ग्रेटर। और अगर ऐसा नहीं है, फॉल्स, ए छोटा है बी से, इसको कह दिया कि ये बात गलत है कि ए बी से छोटा है, इसका मतलब क्या हुआ, ए बी से बड़ा है। तो अब हम ऐसी कंडीशन में क्या कर देंगे, यहाँ पर प्रिंट करवा देंगे, या राइट लिखो या प्रिंट लिखो एक ही बात है, ठीक है। क्या प्रिंट करवा देंगे कि भाई साहब ए इज ग्रेटर।
And finally condition कोई सी भी हो, यहाँ पर आप कनेक्टर लगा सकते हो उधर, या फिर यहाँ डायरेक्ट लिख सकते हो स्टॉप ठीक है? यहाँ भी स्टॉप हो सकता है, अगर इक्वल है तो बस इक्वल प्रिंट किया और स्टॉप यदि बी बड़ा है तो बी को प्रिंट किया और यहाँ पर जाके क्या हो गया हमारा स्टॉप आ गया है। अदरवाइज़ यहाँ पर गए हम, या आप चाहें तो यहाँ से इसको भी कनेक्ट कर सकते हो उस स्टॉप से, कि अगर इस कंडीशन में आए प्रिंट करवा दिया A is greater than A is greater than B या ए इज़ ग्रेटर और उसके बाद में स्टॉप कर दो। ठीक है? तो यहाँ आपको ये देखने को मिला कि स्टार्ट और स्टॉप तो लगाने ही हैं, साथ में क्या करना है आपको, ये वाले जो सिंबल्स हैं इससे हम इनपुट ले रहे हैं या फिर आउटपुट दे रहे हैं। ये जो सिंबल है इसकी कंडीशन या तो सही होगी या फिर गलत होगी। ठीक है? दूसरी चीज, यहाँ ये स्टॉप बनाने की बजाय यदि आप यहाँ से एक एरो निकाल करके लाएँ और इससे टच करें तो भी चलेगा। ठीक है? तो ये स्टॉप लगाने की जरूरत नहीं पड़ेगी। Is it clear guys? So thank you so much. दोस्तों से ज़रूर सब्सक्राइब करवाओ क्योंकि आप तो ऑलरेडी सब्सक्राइब कर चुके हैं। And keep loving and keep supporting the channel. Thank you so much.